नमस्कार, मैं हूं दीपशिखा और आप देख रहे हैं Janta TV BOL JANTABOL में स्वागत है आपका। और आज हम बात करेंगे कि किस तरीके से अवैध तरीके से एक महिला डॉक्टर गर्भपात करती है और ये धंधा जो है वो काफी समय से चल रहा है, इसके लिए रिश्वत ली जाती है। ताजा मामला जो है वो पंचकूला से आया है। पंचकूला के सेक्टर 16 में सरकारी अस्पताल में महिला डॉक्टर अवैध गर्भपात का गंदा धंधा चला रही थी। बीस हजार रुपए के लिए डॉक्टर भार्गव गर्भ में ही मासूम बच्चे की हत्या कर रही थी, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर अब, अब वायरल हो चुका है। और इसी मुद्दे पर BOL JANTABOL में आज हम बात करेंगे और आप फोन कीजिए, अब हमें अपनी राय दीजिए, राय साझा कीजिए, लेकिन उससे पहले देखिए ये रिपोर्ट।
ट्वेंटी के आसपास लग जाएगा।
बीस हज़ार रुपया। ठीक है जी।
लग जाएगा।
तो ये, ये हॉस्पिटल में करना है किधर है?
लेकिन ये है कि नहीं, हम घर में करेंगे, यहाँ नहीं करेंगे।
ठीक है, ठीक है जी।
तो आपको अभी जो टैबलेट दे रही हूँ तुरंत अभी खा लो, कम से कम ट्वेंटी के आसपास लग जाएगा।
ठीक है जी। बीस हज़ार रुपया। ठीक है जी।
लग जाएगा।
तो ये, ये हॉस्पिटल में करना है किधर है?
लेकिन ये है कि नहीं, हम घर में करेंगे, यहाँ नहीं करेंगे।
ठीक है, ठीक है जी।
तो आपको अभी जो टैबलेट दे रही हूँ तुरंत अभी खा लो,
ठीक है जी।
तो सुना आपने डॉक्टर मैडम को। ये डॉक्टर पूनम भार्गव हैं जो पंचकुला के सेक्टर 6 के नागरिक अस्पताल में कार्यरत थी, जो चंद रुपए के लिए मासूम बच्चे की जान का सौदा कर रही हैं। वो मासूम बच्चा जिसने अभी तक इस दुनिया में जन्म तक नहीं लिया। डॉक्टर पूनम भार्गव अस्पताल में अवैध गर्भपात का गंदा खेल चला रही थी, सिर्फ कुछ पैसों के लिए बच्चों की गर्भ में हत्या कर रही थी। चलिए अब आपको डॉक्टर पूनम भार्गव का वो पूरा वीडियो दिखाते हैं जिसमें डॉक्टर पूनम मरीज से बीस हजार रुपए लेकर अवैध तरीके से गर्भपात करने की बात खुद कबूल रही है।
हाँ, तो छः, चार महीने का मेरे भाई, देखो ये पंद्रह फरवरी का है ना, सोलह सत्रह, तो देखो पंद्रह तो ऑलरेडी वीक से छः हफ्ते, दो दिन और जोड़ दो तो सिक्सटीन, चार महीने का बच्चा आई है।
हाँ जी। जी जी। जी जी।
तो फिर इसमें पूरे बच्चा पूरा होगा ना, ये आपको पता है।
हाँ, वो तो पता है, देखो मैंने दीदी को तो बता दिया।
हाँ, कि नोच नोच के तो निकलेगा नहीं, ये पूरा पूरा जैसे डिलीवरी उसी तरीके से होगा।
जी।
तो इसीलिए मैं कह रही हूँ जैसा मैं आपको बता दूँगा ना, आप आ जाना, ले आइए टैबलेट उनको।
ठीक है जी। ठीक है। और खर्चा कितना आ जाएगा?
क्योंकि देखो, अ, कम से कम ट्वेंटी के आसपास लग जाएगा,
बीस हज़ार रुपया। ठीक है जी।
लग जाएगा।
तो ये, ये हॉस्पिटल में करना है किधर है?
लेकिन ये है कि नहीं, हम घर में करेंगे, यहाँ नहीं करेंगे।
ठीक है, ठीक है जी।
तो आपको अभी जो टैबलेट दे रही हूँ तुरंत अभी खा लो।
ठीक है जी।
दरअसल शनिवार 22 फरवरी को डॉक्टर पूनम भार्गव के खिलाफ शिकायत मिलने के बाद डॉक्टर पूनम का रूम और रिकॉर्ड सील कर दिया गया। अस्पताल के civil surgeon doctor Jasjeet Kaur ने जानकारी देते हुए बताया था कि इंटरनल इंक्वायरी के तहत रूम और रिकॉर्ड को सील किया गया है।
फिलहाल डॉक्टर पूनम का वीडियो सामने आने के बाद मामले में आगामी कार्रवाई जारी है। वीडियो सामने आने के बाद क्या अस्पताल प्रशासन डॉक्टर के खिलाफ संज्ञान लेंगे? लेकिन अवैध गर्भपात को लेकर सरकार और कई सामाजिक संस्थाओं की ओर से जागरूकता अभियान चलाए जा रहे हैं। फिर भी बेटा और बेटी को लेकर भेदभाव किया जा रहा है। बेटा बेटी के नाम पर गर्भ में ही मासूम की हत्या हो रही है। आज भी समाज में ऐसी घटिया सोच और गंदी मानसिकता रखने वाले कई लोग हैं जो गर्भ में ही मासूमों की हत्या कर रहे हैं। जनता टीवी के लिए पंचकुला से उमंग श्योरान की रिपोर्ट।
तो देखा आपने कि किस तरीके से एक महिला डॉक्टर जिनके कंधों पर मरीजों की जान का, जान की जिम्मेदारी होती है, वो एक गर्भपात के लिए जो मरीज है उनसे बीस हजार रुपए की मांग करती हुई नजर आ रही है। इस वीडियो में साफ बोलती हुई नजर आ रही है कि बीस हजार का खर्चा होगा, बच्चा पूरी तरीके से बन चुका है, चार महीने का है और इतना होने के बावजूद शर्म नहीं आ रही है इस महिला डॉक्टर को। और ये पहला मामला नहीं है, ये पंचकूला से जो निकल कर आया, इसके अलावा भी कई ऐसी जगह होंगी जहां पर इसी तरीके का खेल खेला जा रहा होगा, जहां मासूमों की जिंदगी के साथ ये खेल खेला जा रहा होगा महज कुछ रुपयों के लिए। और बीते दिनों की बात की जाए तो ऐसी कई बार ऐसा हुआ है, कई मामले आए हैं जहां भ्रूण जो है वो नाले में तैरता हुआ पाया गया है और यकीनन वो ऐसे ही डॉक्टर होते हैं जिनकी वजह से गर्भपात कराया जाता है और बड़े ही आसानी से भ्रूण को नाले में डाल दिया जाता है। ऐसे ही वो डॉक्टर हैं जिनकी वजह से इस तरीके के मामले सामने आते रहते हैं। आपका क्या कहना है? कॉल कीजिए हमें zero double one four three two one four three two one पर। एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए, एमपी शर्मा। एमपी शर्मा, क्या कहेंगे आप?
हाँ नमस्ते मैडम।
नमस्ते।
मैडम देखो, एक तिनका है, उसके दो हिस्से होते हैं।
हम्म
और उस तिनके को कितना भी तोड़ते जाओ उसके दो हिस्से ही रहेंगे, एक नहीं हो सकता।
हम्म।
तो ये अवैध धंधे, गैर कानूनी, ये हमारे ऊपर से नेता से नीचे तक हैं।
हम्म।
अब इसको पेट का सवाल लगा लो या इच्छाएं ज्यादा बढ़ गई है, मतलब किसी रूप में आप देख लो, तो जिसे मतलब देश के हालात नीचे से ऊपर तक ही खराब हो रहे हैं, चाहे किसी भी हालात में ले लो।
चलिए एमपी शर्मा जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो जिस तरीके का ये शर्मनाक मामला है, जहां एक तरफ बेटी बढ़ाओ बे, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ के नारे लगाए जाते हैं, वहीं दूसरी तरफ बार बार भ्रूण हत्या की जाती है। जो ताजा मामला आया है वो पंचकुला से आया है। हम आपने हमने आपको वीडियो भी दिखाया जिसमें ये महिला डॉक्टर सीधा सीधा गर्भपात के लिए बीस हजार रुपए मांगती हुई नजर आ रही है, जिसके बाद से ये वीडियो पूरी तरीके से सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है। हालांकि इस वीडियो को लेकर अब मामला संज्ञान में आ चुका है और बताते चले कि सेक्टर छह के नागरिक अस्पताल का ये मामला है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि ये रिश्वत लेते हुए आज मामला निकलकर सामने है, लेकिन न जाने कितने समय से कितने ही भ्रूण हत्या हो चुके होंगे अब तक, लेकिन अभी तक ये गंदा खेल क्यों खेला जा रहा था? प्रशासन की नजरों में ये अब तक क्यों नहीं आया था? सरकार, सरकारी अस्पताल में इस तरीके से अवैध गर्भपात कराया जा रहा है, अवैध गर्भपात की एवज में बीस हजार रुपए मांगे जा रहे हैं। आखिर ये गंदा खेल कैसे खेला जा रहा है? आपका क्या कहना है इसको लेकर, इस मामले को लेकर? आप हमें कॉल कीजिए, राय साझा कीजिए zero double one four three two one four three two one और हमारे साथ शेयर कीजिए कि आपकी क्या राय है। जिस तरीके से एक सरकारी अस्पताल में, जो इतना विश्वसनीय अस्पताल होता है, सरकार की तरफ से मुहैया कराया जाता है, वहां पर अवैध गर्भपात किया जा रहा है, बीस हजार रुपए मांगे जा रहे हैं। गर्भपात की खबर प्रशासन को क्यों नहीं है अभी तक? क्योंकि लगातार ऐसे मामले बढ़ते जा रहे हैं। राहुल हमारे साथ जुड़ गए हैं फरीदाबाद से। राहुल, क्या कहेंगे?
मैडम, सबसे बड़ी बात तो ये था, उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत सरकार ने कानून बना दिया कि अरब अवैध तरीके से गर्भपात कराया जाए, लेकिन राज्य सरकार ने अभी तक उस कानून को सही से इम्प्लीमेंट नहीं किया। दूसरी बात यह है, जब कानून के हिसाब से बीस सप्ताह तक का तक की गर्भवती महिला का गर्भपात कराया जा सकता है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में क्या वो नाबालिग है, अब किस तरह की परिस्थितियां हैं, क्या बच्चे को डर है, बच्चा बच्चा दोनों को डर है, तभी कराया जा सकता है। लेकिन न तो राज्य सरकारों का ध्यान है न प्रशासन का। जब इस तरह का कोई केस सामने आता है तभी मीडिया का भी ध्यान जाता है, प्रशासन का भी जाता है। मुझे लगता है समाज, प्रशासन और मीडिया सबको मिलकर काम करना होगा, तभी इस तरह की बुराइयों को मिटाया जा सकता है। इस तरह का जो गर्भपात हो रहा है ये कहीं ना कहीं कन्या को भ्रूण मारने की एक साजिश है, क्योंकि आज भारत जो है, कोई भी देश हो, पितृ प्रधान समाज बन चुका है। आज हमें इस, जो कुप्रथा है अपने देश से समाप्त करना होगा।
हम्म
पितृ प्रधान यानी कहीं ना कहीं सिंधु घाटी सभ्यता वाली प्रथा को लाना होगा। वो मातृ सत्तात्मक समाज था, उस समय इतना भेदभाव नहीं था जितना आज है।
हम्म चलिए राहुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। हमारे साथ एक दर्शक और जुड़ गए हैं, महावीर शर्मा रेवाड़ी से। महावीर, क्या कहना है आपका?
मैं कहूँगा जी ऐसे डॉक्टर के खिलाफ, और ये नारी है तो नारी को तो ज़्यादा मतलब समझ होती है इस बारे में, एक माँ के लिए, तो ऐसी डॉक्टर के साथ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
हम्म हम्म
और जब एक छोटी बच्ची माइनर ये कहती है कि पाकिस्तान जिंदाबाद और उसके देशद्रोह का केस बन जाता है, तो इस डॉक्टर पे तुरंत में देशद्रोह जैसे ही हालात होने चाहिए, क्योंकि एक बच्चे को जो फूल खिला भी नहीं था जिंदगी में, मतलब आया भी नहीं, उससे पहले इस तरह के धंधे करने वालों को तो सख्त से सख्त कार्रवाई होनी चाहिए।
बिल्कुल महावीर, बहुत बहुत शुक्रिया। एक जिंदगी के साथ मोल भाव करती हुई डॉक्टर का ये वीडियो वायरल हो चुका है, जहां ये लेडी डॉक्टर गर्भपात के लिए अवैध तरीके से किए जाने वाले गर्भपात के लिए बीस हजार रुपए मांगती हुई नजर आ रही है। सबसे पहले तो यही है कि डॉक्टर की तो गलती है ही है, लेकिन लोग भी जागरूक क्यों नहीं हो रहे हैं, क्यों ये गर्भपात अभी भी कराए जा रहे हैं? हालांकि कानून भी बन चुका है, उसके बाद भी ये गर्भपात का गंदा खेल खेला जा रहा है अवैध तरीके से। सरकारी अस्पतालों में अवैध गर्भपात कराया जाए, बहुत बड़े शर्मनाक बात है। आप हमें कॉल कर सकते हैं zero double one four three two one four three two one पर और राय साझा कर सकते हैं। लगातार हमारे साथ दर्शक भी जुड़ रहे हैं और दर्शकों का यही कहना है कि इस तरीके से ये जो लेडी डॉक्टर है, लेडी होने के बावजूद इस तरीके का खेल खेल रही है, एक जिंदगी के एवज में बीस हजार रुपए मांग रही है। गर्भपात पूरी तरीके से बैन है, लेकिन विशेष परिस्थितियों में गर्भपात कराया जा सकता है। लेकिन जो मामला सामने आया है पंचकुला का, वो ये है कि एक सरकारी अस्पताल में, जो नागरिक अस्पताल है जो कि सेक्टर छह में है पंचकुला के, वहां ये महिला अवैध तरीके से गर्भपात के लिए बीस हजार रुपए मांगती हुई नजर आ रही है। आखर सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं, पाखर सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं। पाखर सिंह, क्या कहेंगे आप?
यही वजह आप गर्भपात यहाँ सरकारी हॉस्पिटलों में भी अब तक चल रहा है क्या है किसी को पता नहीं लगता क्या? और और भी तो है डॉक्टर नहीं है वहाँ जो देखते होंगे।
हम्म।
अगर एक गलती कर रही है तो बाकी के क्या है? पाखर सिंह का और पाखर सिंह नहीं है, अड़ा नहीं है, आर है।
जी पाखर सिंह, हमने मैंने पाखर सिंह ही आपको बोला। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो सरकारी अस्पताल में अवैध तरीके से गर्भपात कराया जा रहा है और लगातार दर्शक जुड़ रहे हैं। चेन्नई से प्रेम सिंह जुड़ गए हमारे साथ। प्रेम, क्या कहना है आपका?
मैडम नमस्कार। मैडम आप जो कह रही हैं कि प्रशासन को पता नहीं है, क्या आप समझते हैं प्रशासन को पता नहीं है? जितने सरकारी काम है, चाहे वो स्कूल हो, हॉस्पिटल हो या दफ्तर हो, सब में भ्रष्टाचार बढ़ा है। ये सरकार हमारी जब आई थी, इन्होंने भ्रष्टाचार मुक्त कहा था कि हम कर देंगे। पांच साल बीत गए और बीस साल मांग रहे हैं। मैम और बीस साल में क्या होगा इसका तो पता नहीं है, लेकिन वर्तमान की कोई फिक्र नहीं है। प्रशासन को सब पता है मैम, और ये सब काम करते हैं, सबको सब पता है। आपकी नॉलेज में आ गया, आपने यहाँ समाज में ला दिया, सबको पता है ये क्या हो रहा है। अब क्या सजा देंगे आप? सरकारी हॉस्पिटल में डॉक्टर है मैम, मैं कहता हूँ कि सरकारी हॉस्पिटल में जो डॉक्टर है उन वो, वो, वो नहीं जानते हैं कि किसको पैसे पहुंचाने रहते हैं। इनके जो आ, जो स्वास्थ्य मंत्री होंगे उनको नहीं पता है ये सब बात का कि ये सब काम होते हैं, क्योंकि मंत्री तक सब भ्रष्ट है तो नीचे वाले तो अपने आप ही भ्रष्ट होंगे। जिनके माँ बाप भ्रष्ट है उनके बच्चे तो भ्रष्ट होंगे ही होंगे। उनको पता है कि हमारे माँ बाप।
चलिए प्रेम, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। हिसार से मुकेश हमारे साथ जुड़ गए। मुकेश, क्या कहेंगे आप इस पूरे मामले पर, जिस तरीके से अवैध तरीके से गर्भपात किया जा रहा है और बीस हजार रुपए मांगे जा रहे हैं? मुकेश, तो बता दें कि अवैध जगदीश राय हमारे साथ जुड़ चुके हैं जींद से, दर्शक है। जगदीश राय, क्या कहेंगे?
हाँ जी, जो ये आपने ये कल इस जो जो डॉक्टर है ये लेडीज,
हम्म।
इसको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए।
जी जगदीश, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए।
क्यों ये?
सभी दर्शकों से हमारी हमेशा की तरह अपील है कि कृपया जब भी आप हमें कॉल करें तब अपने टेलीविज़न का वॉल्यूम बिल्कुल कम कर दीजिए, क्योंकि ऐसे संपर्क साधने में बेहद मुश्किल का सामना करना पड़ता है और आपकी बात हम तक ठीक तरीके से नहीं पहुंच पाती है। तो बता दें कि अब फिलहाल सीएमओ ने निर्देश दे दिए हैं जांच के, और लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि प्रशासन को क्यों नहीं है, क्योंकि इस जगह पर पता नहीं कब से, कितने सालों से यहाँ पर गर्भपात होता आ रहा हुआ होगा अवैध तरीके से, लेकिन प्रशासन तो को अभी तक इसकी खबर क्यों नहीं है? अवैध तरीके से गर्भपात का खेल ये लगातार चलता जा रहा है और ये पहला मामला नहीं है, इससे पहले भी कई मामले सामने आए हैं और लगातार जिस तरीके से सड़कों पर भ्रूण मिल जाते हैं, यकीनन उसके पीछे ऐसे ही डॉक्टर होते हैं, ऐसे रिश्वतखोर डॉक्टर होते हैं जो ईमानदारी को ताक पर रखकर एक जिंदगी के एवज में कुछ चंद रुपयों के लालच में इस तरीके के घिनौने खेलों को अंजाम देते हैं, जबकि गर्भपात जो है वो पूरी तरीके से इलीगल है। हालांकि कुछ विशेष परिस्थितियों में, एक्सेप्शनल केसेस में ये अबॉर्शन किए जा सकते हैं, लेकिन जो मामला आया है सेक्टर 6 से नागरिक अस्पताल का, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। ये महिला डॉक्टर जो सामने बैठे हुआ जो मरीज है उससे बीस हजार रुपये बोलती हुई नजर आ रही है और साफ-साफ सुनाई दे रहा है वीडियो के अंदर कि 4 महीने का बच्चा है जिसके अबॉर्शन के लिए महिला डॉक्टर बीस हजार रुपए की एवज में रिश्वत मांगती हुई नजर आ रही है, जिसके बाद ये वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर पूरे तरीके से वायरल हो गया। अब सवाल ये भी है कि आखिर जो लोग हैं वो इतने समझदार क्यों नहीं है, वो क्यों बार-बार लोग गर्भपात के लिए ऐसे डॉक्टर्स का सहारा लेते हैं, लीगल तरीके से, अवैध तरीके से गर्भपात कराते हैं। ये सवाल लोगों पर भी है जो ऐसे डॉक्टर्स का सहारा लेते हैं, इतने गलत तरीके का, गलत रास्ते का सहारा लेते हैं, और ऐसे डॉक्टर्स से भी है जो उनका साथ देते हैं और इस तरीके से अवैध तरीके से गर्भपात करते हैं कुछ पैसों के वजह से। और उस प्रशासन से भी यही सवाल है कि आखिर जो स्वास्थ्य विभाग है वो कहाँ पर है, जो प्रशासन है उनको क्यों नहीं पता कि उनके ऐसे पंचकूला एरिया में इस तरीके का क्लिनिक है और इस तरीके से ये अस्पताल है, सरकारी अस्पताल, जिसके अंदर ये अवैध तरीके से गर्भपात किया जा रहा है, अवैध गर्भपात का धंधा लगातार किया जा रहा है। अंबाला से मोहन जुड़ गए हैं दर्शक हमारे साथ। मोहन, क्या कहेंगे आप?
अवैध गर्भपात का जो बिजनेस होता है वो सीधे सीधे पैसा कमाने के लिए होता है और पैसा कमाने का मेन और इनकी फीस जो है हजारों में होती है और कई जो है मतलब एक तरीके से ये सीएमओ के अंडर के, के ही मतलब बिना पैसे दिए सीएमओ का नहीं होता, क्योंकि सबका एक ही उद्देश्य रहता है कि दूसरे का बच्चा है, हमसे कोई मतलब नहीं है, हम डॉक्टर अपनी अलग फीस कमाते हैं, सरकारी अधिकारी अपनी अलग फीस कमाते हैं, क्योंकि अपने परिवार का मामला तो होता नहीं है, तो सीधे सीधे पैसे का खेल होता है। दूसरा, दूसरे के परिवार के बच्चे को मतलब बिल्कुल उनके कोई परवाह नहीं, एक तरीके से क्रूरता की मानसिकता को हम इसे कह सकते हैं। तो ये एक गलत ट्रेंड है और इसको सबसे पहले तो इसमें जो भी लिप्त होते हैं नर्स डॉक्टर, उनको तुरंत तुरंत अल्ट्रासाउंड केंद्रों को बंद करना चाहिए। और सबसे बड़ी बात ये जो एलोपैथिक डॉक्टर होते हैं ये योग को भी खराब करते हैं, कभी जो है गलत दवाई भी दे देते हैं डॉक्टरों को, और झोला छाप डॉक्टर होते हैं, कभी योग इनके कोई भी हो चाहे वो, और कई जैसे टीना दत्ता है या ये, ये जो भी है, ये अब योग गुरु को और योगों की छवि खराब करते हैं। और ब्रह्मा कुमारी जी एक हैं, ये योग सिखाती हैं, इनकी सिद्धार्थ पंड्या जी इसकी जो है इनकी छवि खराब करते हैं। तो ये सारा एक चेन चलती है, क्योंकि अगर आप इन जो फिर जब आपको क्या कहते हैं घर में स्वास्थ्य लाभ मिल जाएगा क्या, तो अंग्रेजी, अंग्रेजी डॉक्टर के पास कैसे आएंगे, वो दवाई की बिक्री कैसे बढ़ेगी। और जो गर्भपात का मामला होता है उसमें भी दवाई की बिक्री होती है, तो अल्ट्रासाउंड की बिक्री होती है, अल्ट्रासाउंड मशीनों की बिक्री होती है, और जो डॉक्टर होते हैं उनकी फीस होती है, पूरा पूरा बड़ा लंबी चेन होती है।
हम्म। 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 बिल्कुल मोहन, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो दर्शक ने, दर्शक लगातार जुड़ रहे हैं, अपने अनुभव भी साझा कर रहे हैं, अपनी परेशानी भी बता रहे हैं कि किस तरीके से ये गंदा खेल चलता है। पूरा एक लंबा प्रोसेस होता है, स्टेप वाइज स्टेप, हर स्टेप पर रिश्वत ली जाती है, जिसमें चाहे अल्ट्रासाउंड की बात हो या फिर दवाइयों की बात हो या फिर नर्सेस की बात हो, पूरा जो प्रोसेस है वो पूरी तरीके से लिंक होता है। और इस तरीके के जो गलत तरीके से गर्भपात कराया जाता है वो किया जाता है, उसके एवज में पैसे लिए जाते हैं। लेकिन सवाल ये भी है कि लोग भी आखिर क्यों नहीं समझ पा रहे हैं कि अवैध तरीके से गर्भपात कराना बिल्कुल गलत है और ये कानूनी जुर्म है। और कानूनी जुर्म होने की वजह से और भी ज्यादा ये जो इस तरीके के गलत डॉक्टर हैं, जो पैसों के लालची डॉक्टर हैं, वो कानून, कानून होने की वजह से और भी ज्यादा पैसे जो हैं वो मरीजों से ठगते हैं। लेकिन ये लोगों के लिए भी सवाल है कि आखिर लोग इस तरीके से अवैध तरीके से गर्भपात क्यों कराते हैं, गर्भपात क्यों किया जाता है। आखिर लोगों को समझना चाहिए कि जब लड़की और लड़का बराबर है तो आखिर भ्रूण हत्या की जरूरत ही क्या है। जो लोगों की मानसिकता है उस पर सवाल खड़े हो जाते हैं कि आखिर लोगों की ऐसी मानसिकता क्यों है, लोग अपनी जिम्मेदारी क्यों नहीं समझ रहे हैं।
लोगों पर भी सवाल है, इस महिला डॉक्टर पर भी सवाल है और इस महिला डॉक्टर जैसे दूसरे डॉक्टर्स, नर्सेज और जो इस पूरे धंधे में शामिल होते हैं उन लोगों पर भी सवाल है और सवाल है उस प्रशासन पर जो बैठा हुआ है यही सब देखने के लिए, लेकिन आंखें बंद करके। ये मामले लगातार सामने आते जा रहे हैं, सड़कों पर भ्रूण मिलते रहते हैं आए दिन, लेकिन प्रशासन का ध्यान आखिर कहाँ है? क्या इस प्रशासन को अवैध गर्भपात दिखता नहीं? स्वास्थ्य विभाग कहाँ है? क्यों बार-बार मीडिया को ही जिम्मेदारी लेनी पड़ती है? आखिर लोगों की मानसिकता भी कब बदलेगी? क्योंकि सवाल लोगों की मानसिकता पर भी है और ये सारा खेल जो है वो मानसिकता का ही है, क्योंकि मानसिकता की वजह से ही भ्रूण हत्या होती है, बार-बार अवैध गर्भपात कराया जाता है और इसी मानसिकता की वजह से गर्भपात का जो गोरख धंधा है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। अस्पतालों में जो नियम है, जो कानून है, उनको ठेंगा दिखाया जा रहा है। जो गर्भपात पर रोक लगाने के लिए जो कानून बनाए गए हैं उसको कोई भी मानने को तैयार नहीं है। डॉक्टर बिल्कुल मस्त है, प्रशासन का ध्यान नहीं है और लगातार इस तरीके का गोरख धंधा चल रहा है। अवैध तरीके से सरकारी अस्पतालों में गर्भपात कराया जा रहा है। स्वास्थ्य विभाग कहाँ है? यही सवाल है जनता के, जिन सवालों के साथ हम आज के इस कार्यक्रम BOL JANTABOL में मौजूद हैं और दर्शक हमारे साथ लगातार जुड़ रहे हैं और अपनी राय साझा कर रहे हैं। सवाल ये भी है कि लोग अपनी जिम्मेदारी क्यों नहीं समझते हैं, क्यों बार-बार इस तरीके के मामले सामने आते रहते हैं। ये मामला पंचकूला से निकल चुका है, जो कि सेक्टर छह का मामला है नागरिक अस्पताल का, लेकिन न जाने ऐसे कितने हॉस्पिटल होंगे सरकारी, कितने अस्पताल होंगे जहां इसी तरीके से बेखौफ डॉक्टर अवैध तरीके से गर्भपात करते होंगे और लोगों से मनमानी रकम वसूलते होंगे और लोग भी बिना कुछ समझे अपनी छोटी मानसिकता के साथ में चले जाते हैं, इन डॉक्टर्स के पास पैसे भर देते हैं। और जहां सरकार इतने योजनाएं चलाती है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तमाम लड़कियों के लिए इतनी सारी योजनाएं चला रखी हैं, वो सबको पलीता लगाते हुए नजर आते हैं ऐसे डॉक्टर, ऐसे नागरिक जो अवैध तरीके से गर्भपात का धंधा चलाते हैं और जो चलाने में मदद करते हैं और जिनकी वजह से ये धंधा चलता है। लेकिन सबसे बड़ा जो सवाल है वो यही है, क्योंकि जो कानूनी जुर्म है वो जुर्म ही है। आखिर ऐसे डॉक्टर्स पर, आखिर गर्भपात कराने वाले लोगों पर कानून क्यों नहीं सख्त होता? प्रशासन का ध्यान कहाँ है? आखिर प्रशासन को इस बात की खबर क्यों नहीं है? प्रशासन कहाँ सो रहा है? अवैध गर्भपात क्या स्वास्थ्य विभाग को नहीं दिखता? स्वास्थ्य विभाग आखिर कहाँ है? क्योंकि जिस तरीके के ये जो डॉक्टर हैं, छोटी मानसिकता वाले डॉक्टर हैं, वो स्वास्थ्य विभाग को, कानून को ठेंगा दिखा रहे हैं और लगातार अवैध गर्भपात के जो मामले हैं वो सामने आते जा रहे हैं। एक के बाद एक सड़कों पर भ्रूण मिलते हैं, नालों में भ्रूण मिलते हैं और यकीनन इन सभी भ्रूण के पीछे ऐसे ही डॉक्टर होते हैं जो चंद पैसों के लिए अपना ईमान बेच देते हैं।
और ऐसे गोरख धंधा लगातार चल रहा है। सवाल ये भी है कि न जाने कितने सालों से ये धंधा चल रहा होगा, न जाने कितने भ्रूण हत्या इन अस्पतालों में की जा चुकी होंगी, लेकिन प्रशासन को तो खबर ही नहीं है, प्रशासन बैठा है चुप। और सवाल ये भी है कि आखिर ऐसे जो लोग हैं मानसिकता वाले, वो ऐसे अवैध नियमों, अवैध तरीके से गर्भपात क्यों कराते हैं, नियमों को, नियमों का उल्लंघन क्यों करते हैं, नियमों को क्यों ताक पर रखकर अवैध गर्भपात का सहारा लेते हैं, जबकि एक कानूनी जुर्म है। क्या जो लॉ एंड ऑर्डर, ऑर्डर है, जो कानून है, उसका डर लोगों में खत्म हो चुका है? लोगों, लोगों को अपनी जिम्मेदारी समझ क्यों नहीं आती है? कॉल कर सकते हैं आप हमें zero double one four three two one four three two one पर। और क्या कहना है आपका, आप हमारे साथ अपनी राय साझा कर सकते हैं। लगातार दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं और दर्शकों ने अपना जो अनुभव है वो भी साझा किया कि किस तरीके से एक लंबी चेन होती है जिसमें एक बार जब कोई फंसता है तो फंसता ही चला जाता है। और ये खेल पैसों के, पैसों को लेकर स्टेप बाय स्टेप हर जगह खेला जाता है। उसमें अल्ट्रासाउंड भी आ जाता है और जो मेडिकल टेस्ट आ जाते हैं या फिर दवाइयों के खर्चे आ जाते हैं और उस तरीके के जो डॉक्टर हैं वो अपनी कमीशन भी निकालते हैं। सब कमीशन के चक्कर, चक्कर में, पैसों के चक्कर में ये अवैध धंधा चलाते हैं। और वो जो छोटी मानसिकता के जो लोग हैं वो ये धंधा चलवाते हैं पैसे देकर। आखिर ये जो लोग हैं, इस तरीके की मानसिकता वाले लोग हैं, उन पर भी कानून को शिकंजा कसना चाहिए, ऐसे डॉक्टर्स पर भी शिकंजा कसा जाना चाहिए और कड़ी से कड़ी सजा इनके लिए होनी चाहिए ताकि इस, इन डॉक्टर्स को सजा मिलने के बाद से जो बाकी के डॉक्टर हैं या जो अस्पताल हैं जो उसमें या फिर इस तरीके के अवैध कामों में जो संलिप्त जो पूरी टीम है वो अलर्ट हो सके और सीख ले सके कि जो अवैध है वो अवैध है। कानून किसी को अपने हाथ में नहीं लेना चाहिए, जो कानूनी जुर्म है उसे किसी को नहीं करना चाहिए। अवैध गर्भपात की एवज में ये महिला डॉक्टर बीस हजार रुपये मांगती हुई नजर आ रही है एक वीडियो में, जिसके बाद ये वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो चुका है और अब इस पूरे वीडियो में, वीडियो को लेकर संज्ञान में लाया गया है मामला। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर ये वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। फिलहाल जो सीएमओ है अस्पताल के, उन्होंने इस मामले की जांच के आदेश दे दिए हैं, लेकिन प्रशासन कहाँ है? सबसे बड़ा सवाल जो जनता पूछना चाहती है कि वो ये है कि प्रशासन कहाँ है। और सवाल हम भी पूछना चाहते हैं उन लोगों से, ऐसे लोगों से जो अपने जिम्मेदार से भागते हैं और इस तरीके से गर्भपात कराते हैं। अवैध गर्भपात का ये गोरख धंधा लगातार बढ़ता जा रहा है। सरकारी अस्पतालों में आप सोच सकते हैं कि जो सरकारी अस्पताल सरकार ने बनाए हैं लोगों की सुविधाओं के लिए, पैसे बचाने के लिए, उसके अंदर कोई मरीज बीस हजार रुपए देकर गर्भपात कराता है, कोई महिला डॉक्टर बीस हजार रुपए लेकर गर्भपात करती है। तो फिलहाल BOL JANTABOL में इतना ही।